भारत देश के किस राज के द्वारा नॉमेडिक मौसो की सुरुवात की गई है वहां कौन सा राज जिस राज में नॉमेडिक मौसो होता है भारत देश में कौन से कौन से मौसो होते है जैसे मैं कुछ कोशन पूछू भारत मौसो की सुरुवात कब हुई थी रंग मौसो कब ह और अम्रत मौसो की शुरुवात कब ही है नौमेडिक मौसो यह समुदाय के द्वारा होता है यह समुदाय के किस राजिस सम्मंदित है और यह समुदाय का नाम क्या है तो वन मौसो है भारत मौसो है मद्वस मौसो है रंग मौसो है उत्तर पूर्वी मौसो है इस प्रकार से हम लोग आज पढ़ने वाले आए समझते हम लोग बाद आई है मौसो की तो यहां पर यह मद्द्रदेश है हम सबसे पहले पूरे मौसो एक साथ याद कर लेते हैं उसके बाद पढ़ेंगे हम नौमेडिक मौसो कहाँ पर हुई है किस राज समझदित है यह नौमेडिक मौसो तो सबसे पहरे देखो 1950 का समय है 1950 में भारत देश में एक मौसो की सिर testify थी उसका नाम था वं मौसो वन महसो को शुरुवात करने वाला वेक्ति का नाम था केम मुंसी कनिया लाल मालनिक लाल मुंसी केम मुंसी बोलते है न यह था वन महसो 1950 उसके बाद 1953 का समय आया और यहां लिखता हूंगे 1982 और यह था भारत महसो अब आप बोलोगे सरी यह 1902 ठीक है त्रेपन के है तो सुनो भारत महसो की सुरुवात 1953 में हुई थी लेकिन हर साल मनाए जाने लगा 1982 से अर्थाद भारत महसो 1903 में सुरुवात हुआ था यह आपको देहां रखना पड़ेगा तो भारत महसो की सुरुवात 1953 उसके बाद में 1900 निन्धियनवे का समय है 1999 में भारत देश में भारत रंग महसो की सुरुवात ही थी भारत रंग महसो कोश्चन आएगा भारत रंग महसो की सुरुवात कव हुई है और सातो सात में आप और याद करेंगा 1921 का समय आया 2021 में भारत देश की सरकार के द्वारा 75 वी आजादी का वर्स मनाया हमने उसको नाम दिया अमरत महस्तो अमरत महस्तो की सुरुवात का हुई 2021 में हुई है भारत देश आजाद हुआ 75 वी साल ग्रह हमने मनाई है आजादी की तो 75 साल होने के आउसर पर अमरत मौसों की सुगवाद 2021 में होई अब अजादी के बात तो हो गई है लेकिन मैं आप से कोशन पूछता हूँ कि हम भारत देश में 75 साल अजादी के मना रहे है और आप देख रहे हैं कि भारत देश में जो छोटे बच्चे होते हैं वो बोर्वेल में गिर रहे हैं ये कौनसी अजादी है छोटे बच्चे है ये आप अधिकारी बनोगे कलेक्टर बनोगे तो आपके अधिकार छेत्र में जब जितने बोर्वेल रहेंगे उनको बचाने के लिए आप क्या करोगे आपका क्या अधिकार शेतर है आप देख रहे हैं आज की परवदिया है दो बच्चे बोरवेल गिरके उनकी मत्ति हो गई एक सिंग्रोली का है और एक किसी जीले का बच्चा है तो यह जो बच्चे जो इनकी मत्ति हो रही है इनका क्या जो बच्चे है वो जहर खाके मर रहा है यह अजादी कौन सी है इनकी कौन सी भारत देश में क्या विवस्त है हमारे पास में है जिससे की जो बच्चे है वो बच सकेंगे छोटे बच्चे है बोर्वेल गिरने से बच सकेंगे यह सारी अवस्ता कब होगी और हम कब भारत उत्तरपूरी संसकती मौस्थों की सुर्वात की है मौस्ठोर में 34 में इस प्रकार कुछ मौस्थें Cornetta destructive सब्ужकार्णों चिनल को 한데 तोश्मार्णों मोस का घीर स्यागतो eligible रिकcessor कि प्रकारे और नौमिडीं जाता है नौमिडिक पुल्च करे करेंब पाषresh लेकार्टे एक हो गया रहा है मुस्रा हो गये हैं पर लगा तो इनका निर्मान का हुआ आप सब को पता है 5 अगस्थ 2019 को भारत देशंए जम्मू कस्मी लगणा कि अतवर यूटीज कोई है उसका नाम लग्दाक राज्ज है लग्दाक का छेत्रफल आपको पता है च्यालीस एकसो उनसाट स्क्वेर किलो मेडर में लग्दाक पहला हुआ है भारत का सबसे बड़ा यूटीज लग्दाक और छोटा राज का नाम है लक्षदीफ लक्षदीफ जो है वो 32 स्क्वेर किलो मेडर में फैला हुआ है इस क्रकार से भारत का सबसे छोटा राज लक्षदीफ है यूटीज में बड़ा राज है कौन साल लग्दाक इससे पहले 2019 से पहले भारत देश का यूटीज बड़ा कौन सा था उसका नाम था यहां पर है हना छोटा जो है उसका नाम है लक्षदीफ तो क्या हुआ है नॉमेडिक महस्तो जो है नॉमेडिक महस्तो हर साल भारत देश में आयजित होता है एक लड़ाग जो छेतर है लड़ाग में एक समुदाय रहता है उस समुदाय का नाम है चांगपा समुदाय यह चांगपा खेत्रे में होती बरफिले प्रिदेश में होती है यह वो चेत्रे तो यहां चांग्पा महस्तों जो होता है यह जंगली जो समूदाय है एक समूदाय है खाना बदोसी समूदाय है खाना बदोसी का मतलब होता है आज यहां कल वहां परसों परिवार जाएगा अगली और वहां जाना पिएसे गुमघुम करके गुमकड के समान जो रहते हैं। उनको खाना वदोसी कहते हैं तो जम्मुकस्मीर लदाग-शत्र में एक समुधाय है, उसका नाम है चांगपा-शमुधाय के माध्ययम से नॉमेडिक महुष्तों लदाग-शत्र में होता है, हर साल होता है ये पूरुस महिला इस प्रकार से वहाँ पर जो है ये समुदाय के लोग वहाँ पर तेवहर मनाते है और इसमें विश्व के सभी धेर साइड लोग उनका संस्क्रती है ये जो चांग पर समुदाय है चांग पर समुदाय की संस्क्रती का ना संस्क्रती यहां आय जानवर होते हैं जानवर के मास से बेंजर अलगर प्रकार की भोजन बनाते हैं वो परोस्ते हैं साथ में वहां जो प्रवती छेत्र की जानवर होते हैं उनके अर्म दिखाया जाता है कपड़े किस प्रकार पहनते हैं जंगली जानवर की कपड़े वो पहनते हैं वो सब के अर जिसे है तो लगडाक शेत्र से है हर साल नहीं नॉमेडिक मौसो का संबंद की शेत्र से है तो आंसरा के लगडाक से नॉमेडिक मौसो हर साल होता है और चांगप समुदाय के द्वारा होता है चांगप ये खाना बदोशी समुदाय के लोग है को से इस पकार से बनेगा इनकी संसकती के बारे में इनके प्रचार प्रसार के बारे में ये सब दिखाने के लिए ही मौस्तो होता है इसी मौस्तो का नाम है कौन सा नौमेडिक मौस्तो ठीक ना तो पस्विना भेड परवती भालू परवती भेड परवती जो बाग है इन सब के रीच इन सब के बारे में पाग देने जाते हैं